अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग? जितने भी मेरे भाई saudi arabia में काम कर रहे हैं, kafala अगर आप लेना चाहते हैं, company change करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में ए टू जेड पूरा रूल्स रेगुलेशन बता दूंगा। अगर आप वीडियो को पूरा देखिएगा तो कोई भी डाउट आपका बाकी नहीं रहेगा। देखिए, kafala लेने के लिए ना, इसको मैं दो पार्ट में बांट रहा हूँ। एक तो जो वर्कर है उसके लिए भी कुछ कंडीशन है, और जो वर्कर नया कंपनी में जाना चाहता है उस कंपनी के लिए भी कुछ कंडीशंस है, तभी आपका kafala हो सकता है। क्योंकि kafala इतना आसान नहीं है जितना लोगों ने माइंडसेट बना लिया है। अगर आप रूल्स को फॉलो करते हुए kafala लेंगे तो इजी रहेगा आपके लिए। अगर आप रूल्स को फॉलो नहीं करोगे तो फिर आपके लिए मुसीबत खड़ी हो सकती है। तो आइए इस वीडियो में पहले जानते हैं जो बेसिक रूल है kafala लेने का, जो अधिकार दिया है मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स ने हम वर्कर्स को, वो क्या है। पहले वर्कर की बात करेंगे। सबसे पहला रिक्वायरमेंट तो ये रहेगा कि वो वर्कर लीगल वर्कर होना चाहिए saudi arabia का, वो लीगल तरीके से काम कर रहा हो। इसका क्या मतलब है? मतलब ये है कि वो वर्कर कोई कंपनी या तो कफिल के अंडर में काम कर रहा है सही तरीके से, और काम का वीज़ा में भी आया है। ऐसा नहीं है कि कोई उमरा वीज़ा में आ गया है और यहाँ पे काम कर रहा है उसको kafala लेना है। वो वर्क वीज़ा में आया है, वर्क कर रहा है, तभी kafala हो सकता है। कंडीशन नंबर वन। उसके बाद दूसरा कंडीशन ये है कि जो कंपनी में काम कर रहे हैं, कंपनी वर्कर एक साल तक अपना एम्प्लॉयर के साथ में काम किया हो। अगर वो कफिल के साथ भी काम करता है, हाउस ड्राइवर या फिर हाउस वर्कर है, वो भी अगर एक साल तक काम किया है तब वो एलिजिबल है। अगर आप एक साल तक भी काम नहीं किए, छः महीने ही हुआ है, तब आप एलिजिबल नहीं हो। इसके बाद तीसरा जो कंडीशन है वो कॉन्ट्रैक्ट डॉक्यूमेंट, पेपर या फिर qiwa में हो, आपके पास कॉन्ट्रैक्ट का पेपर रहना चाहिए। मेरे भाई जितने भी लोग काम कर रहे हो आप saudi arabia में, मेक श्योर आपका कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, जो भी कंपनी के साथ में काम करो। बिना कॉन्ट्रैक्ट का अगर आप काम कर रहे हैं तब फिर आपके लिए दिक्कत होगी। इसके बाद नंबर फोर, जो नया कंपनी होगा ना, जो आपको हायर करने वाले हैं, उनका ऑफ़र लेटर मैंडेटरी है। वो कंपनी वाला आपको एक ऑफ़र लेटर प्रोवाइड करेगा कि मैं आपको मेरे कंपनी में ये पोजीशन पे बुला रहा हूँ, इतनी सैलरी वगैरह रहेगी। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये अगर नहीं है तो मान के चलो आपका kafala होगा ही नहीं। इसके बाद नंबर फाइव में क्या है कि जो कंपनी में अभी आप काम कर रहे हो उसको अभी छोड़ना है तो उसको आपको बताना पड़ेगा। इसके लिए आपको एक नोटिस पीरियड देनी होती है। हर कंपनी का अलग अलग रहता है। कोई कंपनी एक महीना पहले भी बोलती है, कोई कंपनी तीन महीना, कोई कंपनी दो महीना।
तो बेहतर रहेगा दो तीन महीना पहले ही आप अपना कंपनी को नोटिस दोगे कि मुझे बेटर अपॉर्चुनिटी मिल रहा है, मैं आपके कंपनी से रिज़ाइन करने वाला हूँ या रिज़ाइन करना चाहता हूँ। इसको आप पेपर में भी बना सकते हो या फिर डायरेक्ट ईमेल में भी फॉरवर्ड कर सकते हो कंपनी को। उसका प्रूफ भी रख लेना प्रिंट करके या फिर स्क्रीनशॉट वगैरह। तो ये जो कंडीशन मैंने बताया वर्कर का बताया, राइट। अब आगे वर्कर का और भी कुछ कंडीशंस बताऊंगा जो बिना कंपनी का अप्रूवल का भी ले सकता है। ये जो कंडीशंस मैंने बताया ये नॉर्मल कंडीशंस। अब पहले मैं कंपनी का बता दे रहा हूँ। जो कंपनी आपको kafala देगी भाई उसके लिए भी कुछ कंडीशन है। ऐसा थोड़ी है कि जो तो कंपनी आपको kafala दे देगी। देखिए, पहला कंडीशन ये रहेगा जो नया कंपनी में आप जा रहे हो कि वो कंपनी वीज़ा का जो रूल है saudi arab का उसको फॉलो करता हो। बहुत सारा कंपनी saudi arab का ये रूल रेगुलेशन को नहीं मानती है, जिसके वजह से यहाँ के हुकूमत ने उनको बैन ही कर दिया है। आप लोग के नज़र में भी होगा बहुत सारा कंपनी जो देखना वो वीज़ा नहीं दे सकते, वो इंडिया में या कहीं पे भी वीज़ा नहीं भेजते, वो किसी और का वीज़ा लेके भेजते हैं और वर्कर को हायर करते हैं, काम करवाते हैं। ये इलीगल प्रैक्टिस है एक हिसाब से। तो जो ख़राब कंपनी है कुल मिला के कह लीजिए, वो लोग एलिजिबल है ही नहीं कि किसी को kafala ले ले। Number two, wage protection. Saudi Arabia में हम लोग जो काम करते हैं, सैलरी वगैरह हमें मिलता है, सेटलमेंट मिलता है। यहाँ का जो लेबर लॉ है वो हमें अधिकार दिया है कि वर्कर का भाई ये हक है, वो मिलना चाहिए। बहुत सारा कंपनी आपको काम करवाती है, पैसा नहीं देती है, सेटलमेंट भी नहीं देती है। तो उस तरह का कंपनी को जो नॉन कॉम्प्लाइंस में रहते हैं उनको अथॉरिटी नहीं है कि किसी का kafala ले ले। इसके बाद नंबर थ्री, कोई कंपनी जिसमें आप जा रहे हो, मेक श्योर उनका जितना भी वर्कर है उसके पास मौजूदा पहले से जितने भी काम करने वाले लोग हैं सबका कॉन्ट्रैक्ट पेपर हो। अगर एक भी वर्कर का कॉन्ट्रैक्ट पेपर नहीं है तो वो किसी को हायर नहीं कर सकता। नंबर फोर, saudi arabia में एक विज़न चल रहा, विज़न 2030, आप सबको पता है। तो विज़न 2030 में saudi arab ने बहुत सारे रूल रेगुलेशन रखे हैं कंपनी वालों के लिए भी, जिसमें सबसे बड़ा तो ये है कि सऊदीजेशन का जो रूल है, टारगेट है, उसको पूरा करना पड़ेगा। इसके अलावा जो डिजिटलाइजेशन है उसको भी मानना पड़ेगा, ऑनलाइन सब कुछ अपडेट वगैरह करना होता है। तो ये सारा नियम को अगर कोई कंपनी मान के चल रही है, मानती है, तभी वो किसी का kafala ले सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि कोई वर्कर बिना कोई कंपनी या कफिल का परमिशन का कैसे kafala ले सकता है। यहाँ पे सबसे पहले मैं क्लियर कर दे रहा हूँ, अगर कोई डोमेस्टिक वर्कर, घरेलू वर्कर ये मेरा वीडियो को देख रहा है, आप बिना कफिल का परमिशन का kafala नहीं ले सकते। इवन अगर आपका कफिल रेड जोन में है या इकामा भी नहीं बना रहा तो भी उनका अप्रूवल चाहिए होगा। डोमेस्टिक वर्कर के लिए सिर्फ बता रहा हूँ। जो लोग कंपनी वर्कर हैं उनके लिए एक फ़ायदा ये है, आपका अगर इकामा नहीं बना रहा है कंपनी या कंपनी रेड जोन में है तो फिर आप उनका बिना अप्रूवल का kafala ले सकते हो। इसके बाद नंबर टू, कोई भी कंपनी आपको बुलाया, चाहे आप नए आए हो या पुराने ही हो, नब्बे दिन हो गया आपका कॉन्ट्रैक्ट साइन ही नहीं करवाया उसने, कोई कॉन्ट्रैक्ट पेपर नहीं है, आप qiwa में भी देख रहे हो नहीं है या फिर मैनुअली भी नहीं है। यहाँ पे एक चीज़ और क्लियर करता रहा हूँ, बहुत सारा कंपनी मैनुअल जो है कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन करवाती है पेपर में और qiwa में वो नहीं दिखता है। इसका मतलब ये नहीं कि आपका कॉन्ट्रैक्ट पेपर नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट पेपर है लेकिन उसको qiwa में अपडेट नहीं किया कंपनी ने। तो यह गलत फहमी में मत रहिएगा कि आपका कॉन्ट्रैक्ट पेपर ही नहीं है, ठीक है। तो अगर किसी का कॉन्ट्रैक्ट नहीं है तब आप एलिजिबल हो, डायरेक्ट kafala ले सकते हो, कंपनी का कुछ भी अप्रूवल नहीं चाहिए। नंबर थ्री, कोई कंपनी डूब गया या कफिल के अंडर में काम कर रहा, कफिल डूब गया, लॉस में चल रहा, या देहांत हो गया, इंतकाल हो गया, मर गया कफिल, या है ही नहीं saudi arabia में, चला गया, ऐसे कंडीशन में kafala आप ले सकते हो। इसके बाद नंबर फोर, जो मैंने पहले ही बताया, इकामा एक्सपायर है या वर्क परमिट एक्सपायर है, कंपनी आपका रेड में है तो भी आप ले सकते हो। इसके बाद एक और कंडीशन ये भी है कि आपका कफिल या कंपनी अगर तसत्तुर में इन्वॉल्व है, तसत्तुर किसको बोलते हैं, जो इलीगल काम होता है, इलीगल प्रैक्टिसेस चलते हैं saudi arabia में। एग्जाम्पल पे आज़ाद वीज़ा देना या फिर किसी और के नाम पे कोई बिजनेस करवाना, इस तरह का कोई प्रैक्टिस करता है किसी का कफिल या कंपनी, तो उनके पास से आप हट सकते हो, उनको बिना बताए, लेकिन आपको प्रूफ करना पड़ेगा। इसके बाद छठा कंडीशन ये है कि आपका कफिल या कंपनी ह्यूमन ट्रैफिकिंग में इन्वॉल्व है, वो लोगों को लाते हैं, लाके फंसा देते हैं, इसका भी अगर आपके पास प्रूफ है तो आप उनको बिना बताए kafala ले सकते हो। इसके अलावा सातवां कंडीशन, कभी-कभी क्या होता है, वर्कर और कंपनी या कफिल का केस चलता है और वो मामला चला जाता है लेबर कोर्ट में, तीन बार सुनवाई रहती है लेबर कोर्ट में, तीन बार अटेंडेंस देना पड़ता है दोनों को, कफिल को भी और वर्कर को भी। इस बीच अगर किसी का कफिल कोर्ट में नहीं जाता है पेशी होने के लिए, जो डेट रहेगा उस डेट में अगर नहीं जाता है तीन बार लगातार, तो फिर वर्कर के पास अधिकार आ जाता है, कोर्ट से आपको बोला जाता है कि आप कोई कफिल या कंपनी खोज के kafala ले लो। यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट चीज़ मैं बता दे रहा हूँ, कोई कंपनी वर्कर अगर है तो वो कोई कफिल के पास kafala नहीं ले सकता, डोमेस्टिक कैटेगरी में वो kafala नहीं ले सकता, ठीक है, डिग्रेड अपने आप को नहीं कर सकता। अगर कोई डोमेस्टिक वर्कर है, हाउस वर्कर, वो अपने आप को अपग्रेड कर सकता है, कंपनी में जाना चाहे तो kafala ले सकता है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद जो लास्ट पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मान लो किसी का कफिल या कंपनी राजी है, बोल रहा है भाई जाओ तुम kafala ले लो, तब कहना ही क्या है। बहुत सारे कंपनी या कफिल है saudi arabia में अच्छे, जो लॉस में चलते हैं ना, वो बोल देते हैं उनके वर्कर को कि तुमको मैं kafala दे दूंगा, कोई कफील खोज लो या कंपनी में चले जाओ। तो ये एक अपॉर्चुनिटी रहता है kafala के लिए। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब हुरूब वालों के लिए भी एक अपॉर्चुनिटी है kafala के लिए। एडिशनली मैं बता रहा हूँ, अगर saudi arabia में किसी के पास हुरूब लगा हुआ है तो उनके पास भी साठ दिन का समय रहता है। साठ दिन के अंदर वो kafala ले सकते हैं। लेकिन उनके लिए कंडीशन और ये रहता है कि kafala जो आप लोग हो ना, kafala का काम पंद्रह दिन के अंदर होना चाहिए। पंद्रह दिन में अगर प्रोसेस हो गया तो फिर आपका kafala हो जाएगा। इसके अलावा अभी क्या है करंट सिचुएशन में, अगर कोई कंपनी से भाग गया तो डायरेक्ट उसके ऊपर हुरूब नहीं लगता है, उनका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो जाता है, ये नोटिफिकेशन चला जाता है qiwa में, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स के पास। तो उस समय भी उनके पास साठ दिन का समय रहता है और ये साठ दिन में पंद्रह दिन के अंदर kafala का प्रक्रिया को पूरा करना होता है। अगर वो पूरा कर लेगा तो भी उनका kafala हो जाएगा। बहुत लोग को ये भी डाउट रहता है कि मैं कंपनी में एग्जिट डाल दिया, अब मैं एग्जिट के बजाय घर नहीं जाऊंगा, इधर ही से kafala ले लूँगा। नहीं, ऐसा नहीं कर सकते आप। एग्जिट अगर लग गया तो आपको यहाँ से एग्जिट जाना पड़ेगा। यहाँ से अगर आपको kafala लेना है तो कंपनी का अप्रूवल लाजिम चाहिए। तो लगभग kafala से रिलेटेड मैंने सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दे दिया है। उम्मीद करूंगा ये वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो को शेयर करके अपने दोस्तों को भी ज़रूर बताइए। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप लोग आगे भी मिलते रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।